और आज हम करेंगे असेसमेंट और इवैल्यूएशन पर बात। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है अगर हम देखें पूरी टीचिंग पेडागॉजी का, तो असेसमेंट और इवैल्यूएशन के बिना टीचिंग अधूरी है, क्योंकि ये बहुत ही बेसिक पार्ट होता है। क्योंकि असेसमेंट से हमें ये पता चलता है कि हम कहाँ तक प्रोग्रेस कर पाए हैं, क्या जो हमारे एम्स थे वो अचीव हुए या नहीं हुए, कहाँ उनमें लूप होल्स हैं जहाँ हम सुधार कर सकते हैं। साथ ही साथ हम बहुत सारे मेथड्स ऐसे यूज़ करते हैं बच्चों को इवैल्यूएट करने के लिए, उनको मेज़र करने के लिए, उनकी मतलब प्रोग्रेस को मेज़र करने के लिए, या फिर हम डॉक्यूमेंटेशन भी करना चाहते हैं कि बच्चे का जो भी ओवरऑल चीज़ें रही हैं, तो उन चीज़ों के लिए असेसमेंट और इवैल्यूएशन जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये एक ऐसा पार्ट है, मैं कह सकती हूँ नेसेसरी पार्ट है, जिसको हम नकार नहीं कह सकते। अगर एक बच्चा स्कूल में एंटर कर रहा है तो उसका असेसमेंट और इवैल्यूएशन होना तय है, उसके बिना हम आगे बढ़ नहीं सकते हैं। वो भले ही ऐसा हो सकता है कि छोटे क्लासेस के लिए असेसमेंट और इवैल्यूएशन का तरीका अलग हो और बड़ी क्लासेस के लिए अलग हो, लेकिन असेसमेंट और इवैल्यूएशन होता ज़रूर है, चाहे वो क्लास कोई भी हो। वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि वो एक्टिविटी बेस्ड करना है, जो भी करिकुलम में मेंशन होता है तरीका वो हम यूज़ करते हैं। तो चलिए आज बात करेंगे इसी पर, असेसमेंट और इवैल्यूएशन के ऊपर। सबसे पहले असेसमेंट पर बात करने से पहले एक जनरल छोटा सा आइडिया आपको दे देती हूँ कि तीन टर्म्स जो हैं इनमें बेसिक डिफरेंस क्या है। ठीक है, अभी हालांकि स्लाइड में आपको सिर्फ असेसमेंट लिखा हुआ दिख रहा है, लेकिन अभी मैं यहाँ पर आपको तीन चीज़ें इसलिए बताना चाह रही हूँ क्योंकि इन तीनों को आप कई बार सोचते हैं कि एक ही चीज़ है, लेकिन वो एक चीज़ नहीं है। देखिए, असेसमेंट तो मैंने यहाँ पर लिखा ही हुआ है। एक होता है आपका मेजरमेंट, मेजरमेंट जिसको हम मापन भी कह सकते हैं या फिर हम माप कह सकते हैं। ठीक है, ये तो हो गया हमारा मेजरमेंट। इसके बाद एक और टर्म आती है, वो है इवैल्यूएशन, जिसको हम कहते हैं मूल्यांकन। ठीक है, तो तीन टर्म्स हमारे पास है, मेजरमेंट हो गया, इवैल्यूएशन हो गया और असेसमेंट हो गया। अब मैं आपको तीनों टर्म्स पहले क्यों समझाना चाहती हूँ, ताकि इस वीडियो में जब आप आगे वो चीज़ें पढ़ेंगे तो आपके दिमाग में क्लैरिटी रहेगी कि हाँ भाई ये इस कंटेक्स्ट में है और ये इस कंटेक्स्ट में है। तो देखिए, जब आप इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं या फिर एविडेंस इकट्ठे करते हैं, बेसिकली आप बच्चों के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन है उसको आप गैदर करते हैं। गैदर मतलब होता है इकट्ठा करना। ठीक है, आपने इंफॉर्मेशन गैदर कर ली तो ये आपके एक तरह से असेसमेंट का पार्ट होता है। तो ये असेसमेंट होता है एंड that means कि गैदरिंग इंफॉर्मेशन और एविडेंस। तो ये केवल असेसमेंट है कि ठीक है, आप इंफॉर्मेशन गैदर कर रहे हो और फिर आपको लगता है कि कोई स्कोप है, आप उसको इंप्रूव कर सकते हो, उसको और ज़्यादा बेहतर बना सकते हो अपने टीचिंग लर्निंग स्ट्रेटेजी से। उसके बाद आता है इवैल्यूएशन। तो इवैल्यूएशन क्या है? इवैल्यूएशन का मतलब है कि जो ये इंफॉर्मेशन आपने गैदर करी है ना, इसी इंफॉर्मेशन को आप यूज करोगे जजमेंट करने के लिए। ठीक है, समझ आया डिफरेंस? असेसमेंट में तो आपने सिर्फ इंफॉर्मेशन गैदर की, आपने यहाँ पर जजमेंट नहीं किया। आपने देखा कि हाँ ठीक है, यहाँ पर कमियां हैं, ये मैं सुधार सकता हूँ या नहीं सुधार सकता, बच्चों के बारे में जो भी। ठीक है, अब इंफॉर्मेशन के बारे में अगर आपने जजमेंट कर दी, आपने जज कर लिया इस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे कि हाँ भाई ये बच्चा तो ऐसा है, ये बच्चा थोड़ा सा एवरेज है, लो अचीवर है, तो वो आप इवेलुएट कर रहे हैं बच्चे को, ठीक है, कि यहाँ पर आपने एक जजमेंट कर दिया, ठीक है, आपने एक राय दे दी अपनी, आपने राय बना ली है यहाँ पे बेसिकली उस इन्फॉर्मेशन को देखते हुए, तो इवेलुएशन हो गया। अब मेजरमेंट क्या होता है? देखिए मेजरमेंट का मतलब है कि जब स्कोर्स या फिर ग्रेड्स आप असाइन कर देते हैं बच्चों को, आपने यहाँ पर उसको स्लो अचीव, स्लो लर्नर या अचीवर जो भी मान लिया वो एक अलग चीज़ है, लेकिन आप जब स्कोर्स देते हैं तो बेसिकली आप यहाँ पर मेजरमेंट कर रहे होते हैं। आपने कोई नंबर्स असाइन कर दिए, बच्चे को ए प्लस दे दिया, आपने दस में से बच्चे को पांच नंबर दे दिए, या फिर हंड्रेड में से बच्चा जो है नाइन्टी फाइव लेकर आ गया। बेसिकली आपने जब यहाँ पर स्कोर्स और ग्रेड्स असाइन कर दिए हैं बच्चे को, तो ये आपका मेजरमेंट बन जाता है, ठीक है। मतलब ये कोई भी एट्रीब्यूट या कैरेक्टरिस्टिक है किसी पर्सन की, इस तरह से कि जो ये नंबर है डिफाइन करते हैं कि अगर नाइन्टी फाइव बच्चा लेकर आ रहा है that means कि he is a very good child, है ना, हम कहते हैं गिफ्टेड चाइल्ड कह सकते हैं इसको कि भाई इतने नंबर लेकर आ रहा है, एवरेज तो है नहीं, है ना, एवरेज से ऊपर ही जा रहा है, गिफ्टेड बच्चा है, बहुत ही इंटेलिजेंट बच्चा है, हम इस तरह की जो चीजें हैं वो बोल देते हैं, वो तो हमारा जजमेंट है। लेकिन जब ये स्कोर्स पर्टिकुलरली जब हम असाइन कर रहे होते हैं तो ये बेसिकली आपका मेजरमेंट का पार्ट होता है, ठीक है। अब आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। असेसमेंट का रोल सिर्फ इतना है कि आप इन्फॉर्मेशन गैदर करते हैं, उस इन्फॉर्मेशन के आप एनालाइज कर सकते हैं उस इन्फॉर्मेशन को ये जानने के लिए कि आपके टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में कितनी ज्यादा सुधार की आवश्यकता है। लेकिन अगर आपने जजमेंट कर दिया तो फिर वहां पर स्कोप नहीं बचता ना। अब इन्फॉर्मेशन गैदर करना और इन्फॉर्मेशन के बेस पर जजमेंट करना दो अलग चीजें होती हैं, तो ये चीजें आपको याद रखनी है। तो इवैल्यूएशन थोड़ी और आगे बढ़ जाता है। मेजरमेंट के बेसिस पर इवैल्यूएशन हो सकता है कि जितना बच्चा स्कोर करेगा उस हिसाब से आप उसको इवैल्यूएट करेंगे कि ठीक है ये बच्चे ने किया, ये बच्चा किस टाइप का बच्चा है, ठीक है। तो ये बेसिक कुछ डिफरेंस था असेसमेंट, इवैल्यूएशन एंड मेजरमेंट के बारे में हम बात कर रहे थे। अब हम आते हैं असेसमेंट पर। तो जैसे कि मैंने आपको बताया ही कि असेसमेंट जो है वो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान होता है, यानी कि शिक्षण अधिगम जो प्रक्रिया होता है, टीचिंग लर्निंग जो हमारा प्रोसेस होता है, T means teacher, L for learning, teacher यानी कि शिक्षण और लर्निंग मीन्स अधिगम, तो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान ये असेसमेंट हम करते हैं। बेसिकली हमारा मेन अगर हम असेसमेंट का मोटिव कहें ना, तो हमारा टारगेट होता है कि हम बच्चों की लर्निंग को इम्प्रूव करें। बच्चे जो भी लर्न कर रहे हैं उसमें आपको इम्प्रूवमेंट करना है, आपको उसको बढ़ाना है। जो भी लूप होल्स हैं, कमियां हैं, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में हो सकती हैं, लर्निंग प्रोसेस में हो सकती है या फिर टीचिंग प्रोसेस में हो सकती है, उनमें सुधार आपको करना है, ठीक है। Assessment refers to the process of collection of quantitative and qualitative information on specific issues based on which step can be taken for facilitating or enhancing for enhancing learning. तो बेसिकली एम क्या हो गया, प्राइमरी एम तो या फिर प्राइमरी पर्पस यही हो गया कि हमें बच्चे की लर्निंग को जो है इनहेंस करना है, अपने टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को इस हद तक बढ़ाना है कि बच्चा जो है, हर एक बच्चा जो है उसी लेवल के साथ सीख पाए जैसा कि हम चाहते हैं सिखाना। तो ये बेसिकली असेसमेंट का हमारा उद्देश्य होता है। इंप्रूवमेंट का होना, स्कोप होना चाहिए असेसमेंट में। असेसमेंट में आप जजमेंट नहीं करेंगे, आप असेसमेंट इसलिए करते हैं जो डे टू डे, अब इसमें बहुत सारी चीजें आती हैं वो आगे आपको क्लियर हो जाएंगी। अब डे टू डे असेसमेंट करता है, क्लासरूम में जब बच्चा जाता है तो टीचर उसको ऑब्जर्व, ऑब्जर्व तो डेली ही करता है ना।
आपको लगता है कि 40 बच्चे अगर आपके क्लास में हैं तो ऑब्वियसली हम सबको पता होता है कि कितने एवरेज होते हैं, कितने थोड़े से हाई अचीवर्स होते हैं, कितने लो अचीवर्स होते हैं, ठीक है। हमारा मेन काम क्या होता है कि जो बच्चे बहुत कम स्कोर कर रहे हैं उनको और स्कोर करवाना है, ठीक है। जो हाई अचीवर्स बच्चे हैं उनको मोटिवेटेड रखना है ताकि वो उतना ही बेहतर करते रहें या फिर उससे भी आगे जाएं। तो बेसिकली असेसमेंट जो है आपके टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को सुधारने का काम करता है, ठीक है। अब असेसमेंट के बारे में एक चीज़ मैं आपको थोड़ा सा पहले की एक टेबल मुझे मिली थी जो बहुत अच्छी लगी मुझे, ताकि इसमें आपको काफ़ी चीज़ें मैं सिखाना चाहती हूँ। देखो असेसमेंट जो है वो कई तरीके से हो सकता है कि अब ये फॉर्मल से लेस फॉर्मल से मोर फॉर्मल तक हो सकता है। हम सबको पता है कि जो स्कूल होते हैं वो फॉर्मल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, फॉर्मल टाइप ऑफ टीचिंग होती है, यहाँ पर फॉर्मल एजुकेशन दी जाती है बेसिकली, यानी कि औपचारिक शिक्षा दी जाती है। यहाँ पर एक प्रॉपर ऑर्गेनाइज्ड तरीका होता है एजुकेशन देने का, ऑर्गेनाइज्ड वे से काम होता है, ठीक है। तो लेस फॉर्मल से मोर फॉर्मल तक असेसमेंट जा सकता है कि बहुत कम फॉर्मल भी हो सकता है, ज़्यादा फॉर्मल भी हो सकता है। तो पहला क्या है कि स्ट्रक्चर अनस्ट्रक्चर्ड होगा, यानी कि स्ट्रक्चर नहीं है कोई, है ना। अब बिना स्ट्रक्चर के आप चल रहे हो, जैसे चांस मीटिंग या कन्वर्जेशन के थ्रू जब आप असेसमेंट कर रहे हो तो, है ना। जैसे मान लीजिए आपकी चांस मीटिंग हो गई, एक तरह से आपने बच्चों के साथ मीटिंग कर ली, उसके बाद कन्वर्जेशन हो गई, आप बच्चों के साथ किस तरह से बातचीत वगैरह कर रहे हैं उसके थ्रू भी आपने ऑब्जर्व कर लिया कुछ, और उसके बाद आपने बच्चे का असेसमेंट कर दिया कि हाँ भाई मैं तो डेली से बात करता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि इसको इतना आता है या नहीं आता, जो भी है। तो ये अनस्ट्रक्चर्ड है क्योंकि हम स्ट्रक्चर्ड लेकर नहीं चल रहे हैं। अब स्लाइटली स्ट्रक्चर का मतलब है कि अनस्ट्रक्चर तो नहीं होगा लेकिन थोड़ा सा स्ट्रक्चर होगा। अब थोड़ा सा स्ट्रक्चर क्या हो सकता है कि आपने ऑब्जर्वेशन कर ली और ऑब्जर्वेशन स्केड्यूल बना लिए, ठीक है, कि आप ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, आप निरीक्षण कर रहे हैं बच्चे का, उसके बाद क्लास में कर रहे हैं या फिर ग्रुप वर्क में कर रहे हैं, जहां भी आप चाहेंगे। तो पूरी तरह से स्ट्रक्चर नहीं हो सकता ना, क्योंकि कई बार ऑब्जर्वेशन में चीजें हमारे हाथ में नहीं होती है। कई बार आप ऑब्जर्व करते करते आप बहुत देर तक कुछ ऑब्जर्व करना आपको नहीं मिल रहा है तो चीजें और टाइम बाउंडेशन नहीं हो पाएगी, आपको क्या पता कितना टाइम लग जाए कि जो आप ऑब्जर्व करना चाहते हैं वो ना ऑब्जर्व कर पाए। फिर भी इंटरव्यू स्केड्यूल हो सकते हैं, यानी कि आप साक्षात्कार ले सकते हैं बच्चे का। क्वेश्चन आवर्स हो सकते हैं, प्रश्नावली जो होती है, क्विजेज हो सकते हैं, रोल प्ले करा सकते हैं बच्चे को, है ना, वो एक्ट करके प्ले करके कोई चीज दिखा रहे हैं। जैसे ईवीएस जब आप पढ़ाते हैं क्लास में तो बहुत सारी जगह पर हमें रोल प्ले कराना पड़ता है। सपोज आप ऑक्यूपेशन पढ़ा रहे हैं तो ऑक्यूपेशन में रोल प्ले बहुत अच्छा वो चीज निभा सकता है। फिर उसके बाद आप पोर्टफोलियो बना सकते हैं। पोर्टफोलियो एक पूरा आपका एक किट होता है जिसमें बच्चे की हर एक्टिविटी होती है, उसका होमवर्क, उसकी क्लासरूम एक्टिविटीज, उसकी रीडिंग के जो भी स्केड्यूल्स होते हैं वो आप उसमें रखते हैं। स्टूडेंट सेल्फ असेसमेंट, कई बार हम बच्चों को बोलते हैं कि बच्चे खुद अपना असेसमेंट करें, तो वो सेल्फ असेसमेंट की रिपोर्ट्स होती हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप मंथली करवाते हैं, आप वीकली कराते हैं, कैसे। फिर पीयर असेसमेंट कि बच्चे के दोस्त जो हैं खुद उसका असेसमेंट करें, ठीक है, ये भी एक चीज है। तो ये सारे जो चीजें हैं वो स्लाइटली स्ट्रक्चर्ड है, पूरी तरह से अनस्ट्रक्चर्ड भी नहीं है, थोड़ी सी स्ट्रक्चर्ड है, ओके।
तो अब हम चलेंगे नेक्स्ट अपना मोर स्ट्रक्चर पर। अब इससे ज्यादा है, कह सकते हैं ये अगर बिल्कुल स्ट्रक्चर नहीं था, फिर ये स्ट्रक्चर हुआ, फिर मतलब बढ़ती जा रही है चीजें। अब मोर स्ट्रक्चर क्या हो सकता है कि आपने क्लासरूम में टेस्ट लिया, आपने 10 नंबर का टेस्ट लिया, आपने 20 नंबर का टेस्ट लिया, जो भी चेकलिस्ट होती है आपके पास। पोर्टफोलियो अगेन, अब यहाँ पर ये पोर्टफोलियो जो है हो सकता है कि आप वर्बल या ओरल उसका वो रखें। यहाँ पर पोर्टफोलियो अगर आप स्ट्रक्चर्ड वे से लेकर चल रहे हैं कि आपके वीकली टेस्ट है वो भी उसमें आ रहे हैं, ठीक है, ये सारी चीजें, बच्चे जो प्रोजेक्ट वर्क कर रहा है, असाइनमेंट वर्क कर रहा है, ठीक है, ये सारा आपका मोर स्ट्रक्चर्ड में आ जाता है। केस स्टडी के थ्रू असेसमेंट कर सकते हैं, कंसेप्ट मैप्स के थ्रू कर सकते हैं, एंट्री और एग्जिट कार्ड्स के थ्रू भी आप कर सकते हैं इस असेसमेंट को। तो ये मोर स्ट्रक्चर्ड में आ गया। अब आते हैं हाईली स्ट्रक्चर्ड पर, यानी मोस्ट स्ट्रक्चर्ड चीजें। सबसे पहले तो एग्जामिनेशन, इसमें आपके जो हाफ ईयरली एग्जाम होते हैं फिर जो भी एग्जाम्स होते हैं, इवन हम थोड़ा सा ये कह सकते हैं कि पीरियोडिक टेस्ट आजकल चल रहे हैं, अगर वो टेंथ और ट्वेल्थ के होते हैं तो उनको भी हम इसी कैटेगरी में रख सकते हैं। स्टैंडर्डाइज टेस्ट तो हमें पता ही है, बोर्ड के एग्जाम हो गए या फिर जितने भी हाई एंट्रेंस एग्जाम्स हो गए, ये सारे आपके स्टैंडर्डाइज टेस्ट होते हैं। मानकीकृत टेस्ट होते हैं, परीक्षण होता है जिसमें हम माम जो नॉर्म्स होती हैं उनको फॉलो करते हैं, कुछ मानक होते हैं, टाइम लिमिट्स होती हैं, क्वेश्चन पेपर एक ही जगह से बनकर आता है, सभी बच्चों के लिए सेम होता है, तो ये सब स्टैंडर्डाइज टेस्ट होते हैं। पब्लिश्ड एप्टीट्यूड टेस्ट भी हो सकते हैं। एप्टीट्यूड बेसिकली किसी बच्चे का इंटरेस्ट किस चीज़ में है पर्टिकुलर, वो कहाँ पर उसका एप्टीट्यूड है। सपोज कुछ बच्चों का साइंस में होता है, कुछ का MATHS में होता है, कोई साइंटिस्ट बन जाता है, कोई डॉक्टर ही बन जाता है, तो एक एप्टीट्यूड होता है बच्चे के अंदर, उस चीज़ की स्किल्स डेवलप हो जाती हैं, या फिर उसको इंटरेस्ट इतना ज़्यादा होता है कि वो चीज़ वो सबसे आगे रहता है उसकी एक पर्टिकुलर चीज़ में, तो वो उसका एप्टीट्यूड हो जाता है। तो ये सारे टेस्ट भी आपके मोर स्ट्रक्चर्ड के अंदर आते हैं। तो असेसमेंट जो है वो लेस फॉर्मल से मोर फॉर्मल में जा सकता है, कि वो टीचर पर डिपेंड करता है, सिचुएशन पर डिपेंड करता है कि हम, और क्लास पर भी डिपेंड करता है कि कौन सी क्लास है और किस तरह की उसकी गाइडलाइंस है कि हमें किस तरह से असेसमेंट करना है। अब थोड़ी सी बात करेंगे फॉर्मेटिव एंड समेटिव असेसमेंट की। इन दोनों को साथ में समझना ज़्यादा ज़रूरी है, रचनात्मक आंकलन या फिर संकलनात्मक आकलन, ठीक है। अब यहाँ पर असेसमेंट है, कई बार आपको एग्जाम में यहाँ पर इवैल्यूएशन टर्म भी देखने को मिल सकती है कि फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन या फिर समेटिव इवैल्यूएशन ना, उसको इंटरचेंजेबली वो यूज कर लेते हैं, लेकिन आपको ये याद रखना है कि असेसमेंट है, that means कि अगर हम असेस कर रहे हैं तो हम उसमें सुधार कर सकते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो फॉर्मेटिव असेसमेंट देखते हैं, सबसे पहले रचनात्मक के बारे में देखते हैं। कंपैरिजन के थ्रू हम इसको समझेंगे ताकि चीजें ज्यादा क्लियर हो। प्रोसेस ओरिएंटेड होता है, यानी कि प्रक्रिया पर ध्यान देना है हमें, ठीक है। हमें ये आउटकम से कोई मतलब नहीं होता है। हमें बेसिकली आपने क्लास में कोई रोल प्ले कराया, सपोज रोल प्ले, आपने रोल प्ले करा दिया है, रोल प्ले कराने के बाद आपको लगा कि कुछ बच्चों की कम्युनिकेशन स्किल्स जो हैं बहुत ही वीक हैं और कुछ बच्चों को बिल्कुल भी वो बहुत शाय फील कर रहे हैं, वो सामने आना नहीं चाह रहे हैं, है ना। इन चीज़ों से क्या होता है कि बच्चे जो है वो, क्योंकि वो मोटिवेटेड नहीं है, वो एक्टिव नहीं है, वो पैसिव दिखाई दे रहे हैं आपको, तो आप यहाँ पे कुछ चीज़ें कर सकते हैं बच्चे के अंदर सुधार लाने की, उसको मोटिवेट कर सकते हैं, उसको पीयर पीयर लर्निंग के थ्रू उसको मोटिवेट कर सकते हैं, आप खुद भी उसको मोटिवेट कर सकते हैं, बहुत सारे तरीके होते हैं। तो बेसिकली यहाँ पर फोकस किस चीज़ पर है कि प्रक्रिया पर है। जो भी आपकी प्रोसेस है, आपका टीचिंग लर्निंग का जो भी प्रोसेस है वो अच्छा होना चाहिए ताकि आप और बेहतर कर पाएं बच्चों की लर्निंग को।
अब समेटिव की बात करें यानी कि संकलनात्मक की बात करें तो ये क्या होता है, ये आउटकम, ये परिणाम पर ध्यान देता है। समेटिव असेसमेंट मींस कि आपके परिणाम क्या आपके सामने आए। समेटिव असेसमेंट में आपके जो हाफ ईयरली एग्जाम्स होते हैं वो भी हो सकते हैं, आपके सामने परिणाम क्या निकल कर आया है इस पर फोकस है। टीचिंग लर्निंग प्रोसेस पर ज्यादा ध्यान नहीं होता है, यहाँ पर आउटकम आपको चाहिए होती है कि भाई हम जब एग्जाम समेटिव असेसमेंट हम कर रहे हैं तो आपका आया क्या है रिजल्ट, उससे बेसिकली इसका मतलब होता है। नेक्स्ट है allow teachers to assess their skills method, teaching methods and make changes to help students. Again क्योंकि प्रोसेस ओरिएंटेड है तो टीचर्स को ये अलाउ करता है कि आप अपने टीचिंग मेथड्स को ठीक कर सकते हैं, आप चेंज कर सकते हैं अपनी प्रोसेस में ताकि बच्चे की हेल्प हो सके। Allow teacher to change their teaching methods for the next school year if school didn't perform well. अब यहाँ पे आप अलाउ कब करेंगे? सपोज आपने एक क्लास फोर्थ क्लास का जो रिजल्ट आया है उसमें मतलब पांच बच्चे जो हैं बहुत ही लो अचीवर्स हुए, एनडीपी के अंडर पास हुए, वो न्यू डिटेंशन पॉलिसी के अंदर आपको पास करने पड़े, वो अपने आप से नंबर नहीं लेकर आए, तो वो वाली चीज़ें होती हैं। तो आप नेक्स्ट टाइम के लिए आप इसको ध्यान में रखेंगे नेक्स्ट स्कूल ईयर के लिए अगर स्टूडेंट अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए तो, क्योंकि हमें पता है कि समेटिव असेसमेंट जो है वो साल में दो बार होता है, एक तो आपका हाफ ईयरली हो गया, एक आपका टर्म एंड एग्जाम्स जो होते हैं वो होते हैं सब समेटिव असेसमेंट। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि आपको जो है बच्चे को यहाँ पर अगले साल के लिए आप उसको सुधार कर सकते हैं, स्कोप तो यहाँ भी है वैसे। उसके बाद है flexible as per the needs of students. ये फ्लेक्सिबल है, अगर टीचर को लगा कि ये तरीके से समझ में नहीं आ रहा, दूसरा तरीका यूज कर लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये इनफ्लेक्सिबल है, वन टेस्ट है फॉर ऑल स्टूडेंट। अगर आपने हाफ ईयरली एग्जाम लेना है तो वो एक ही टेस्ट होगा, हर बच्चे के लिए होगा, किसी भी बच्चे को दो चांस यहाँ पर नहीं मिलेंगे। आप वहां पर ये नहीं कह सकते कि भाई ठीक है इस बच्चे की आज तबीयत खराब थी और ये नहीं कर पाया तो अब हम इसको दूसरा चांस दे देंगे, एक और पेपर बना देते हैं इसके लिए, ऐसा नहीं होता है। तो समेटिव असेसमेंट थोड़ा ज्यादा फॉर्मल होता है। उसके बाद लेस फॉर्मल है और मोर फॉर्मल, जो मैं आपको बात बोल ही रही थी यहाँ पर कि ये कम औपचारिक है कि ज़्यादा औपचारिक है। मतलब ठीक है औपचारिकता इसमें जैसे आप यूनिट टेस्ट लेते हैं, आप पीरियोडिक टेस्ट लेते हैं, वो सब आपके फॉर्मेटिव असेसमेंट का पार्ट होता है, लेकिन ये कम औपचारिक है, हम ये कह सकते हैं। अब देखो जब आप यूटी लेते हो तो वहां पर भी अटेंडेंस इतनी कंपल्शन नहीं होती है, लेकिन जब आप समेटिव लोगे तो वहां पर असेसमेंट बहुत मतलब अटेंडेंस बहुत ज़रूरी है, और मेडिकल दोगे तभी दोबारा पेपर होगा या कुछ इस तरह से होता है। लेकिन यहाँ पर जो है औपचारिकताएं कम होती हैं, जबकि समेटिव असेसमेंट में औपचारिकताएं ज्यादा होती है। तो ये कुछ बेसिक डिफरेंसेस थे इन दोनों में। इसके अलावा एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहती हूँ, क्योंकि हर चीज़ हम लिख नहीं सकते हैं स्लाइड्स में, कुछ चीज़ आपको सुननी पड़ेगी ध्यान से। एक चीज़ है कि फीडबैक जो होता है, है ना, इसको प्रतिपुष्टि बोलते हैं I think. तो फीडबैक जो देते हैं आप बच्चों को, फीडबैक्स मतलब क्या होता है कि आपने कोई काम किया या फिर आपने कुछ किया, उसके बाद आपको फीडबैक देना होता है बच्चों को कि बच्चों ने उसमें क्या क्या चीज़ें की हैं, क्या उनको कमियां हैं। मतलब ऐसा नहीं होता कि ठीक है वेरी गुड, पुअर, इस तरह ये फीडबैक नहीं है। ये बेसिकली तो आपने एक तरह से वैसी चीज़ें बोल दी, बहुत ही मैकेनिकल सी चीज़ें हैं ये, ठीक है। फीडबैक का मतलब होता है कम से कम एक तो सेंटेंस में आप बच्चों को बताएं कि बेटा आपने ये चीज़ें अच्छी की हैं, इन चीज़ों में थोड़ी सी कमी रह गई है, ये एक तरह का फीडबैक होता है। तो फॉर्मेटिव असेसमेंट में फीडबैक इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये रिइंफोर्समेंट का काम करता है बच्चों के लिए भी और पेरेंट्स के लिए भी करता है, क्योंकि जब आप पेरेंट्स को बताते हो कि आपके बच्चे में ये चीज़ें अभी हैं, इन चीज़ों को आप सुधार कर सकते हो, ये बहुत ही इसकी स्ट्रेंथ है, आप इसको ऐसे कर सकते हो, तो कहीं ना कहीं बच्चा और पेरेंट्स जो है दोनों ही मोटिवेट होते हैं। तो feedback is very very important in formative assessment, ठीक है। और कहने की बात यह है कि यहाँ से रीइंफोर्समेंट भी बच्चे को मिलता है फॉर्मेटिव असेसमेंट से, क्योंकि यहाँ, यहाँ पे आपके पास बेसिकली स्कोप होता है कि आप टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को जो है आप इंप्रूव कर सकते हैं। नेक्स्ट अब हम देखेंगे टाइप्स ऑफ असेसमेंट को, कि असेसमेंट के कितने, देखिए ये तो कुछ बेसिक टाइप हैं, फॉर्मेटिव और समेटिव असेसमेंट, ये तो दो टाइप आपने सीख लिए। इसके अलावा इन्हीं टाइप्स में दो कुछ और कैटेगरीज हैं, वो मैं आपको बता देती हूँ, ठीक है। मतलब ये भी एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। टाइप्स ऑफ असेसमेंट बेसिकली ये तीन तरह के टाइप है, जिसमें समेटिव असेसमेंट और फॉर्मेटिव असेसमेंट जो है वो इंक्लूडेड है, लेकिन इसके अलावा एक और टाइप है असेसमेंट एज लर्निंग, जिसको भी हमें देखना जरूरी है। So basically types of assessment की बात करें तो आकलन के प्रकार होते हैं, तीन हमारे सामने मुख्य रूप से होते हैं। एक होता है असेसमेंट फॉर लर्निंग, एक होता है ऑफ लर्निंग एंड एक होता है एज लर्निंग। तो फॉर लर्निंग क्या होगा, बेसिकली आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट है जिसके बारे में हमें, हमने अभी पढ़ा है। उसके अलावा assessment of learning summative assessment होता है, सीखने का आंकलन। देखिए पहला है सीखने के लिए आकलन, क्योंकि आपको यहाँ पर सीखने के लिए आपको आकलन करना है, ठीक है। तो यहाँ पर यह है कि आप अगर आप अच्छा नहीं सीख रहे हैं तो आपको और बेहतर कराने की एक चांस होता है यहाँ पर। लेकिन असेसमेंट ऑफ लर्निंग कि जितना आपने सीखा है उसका आप असेसमेंट कर रहे हो, तो यहाँ पर एक तरह का जजमेंट आप कर पाते हो। उसके बाद असेसमेंट एज लर्निंग है, तो यहाँ पर ऑथेंटिक असेसमेंट होता है, सीखने के रूप में आप आकलन कर रहे हो। तो देखते हैं इनके अंदर क्या क्या चीजें हैं, क्योंकि हमें डिटेल में थोड़ा थोड़ा पढ़ना जरूरी है। सबसे पहले बात करेंगे हम असेसमेंट फॉर लर्निंग की, जिसको हम फॉर्मेटिव असेसमेंट बोलते हैं। जैसा कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, लेकिन कुछ और चीजें आप समझ लीजिए। Ongoing assessment that allows teachers to monitor students on a day to day basis, ठीक है। तो यहाँ पर बात यह है कि डे टू डे बेसिस पर, यानी कि प्रतिदिन आप बच्चों को जो है मॉनिटर कर सकते हैं और मॉडिफाई कर सकते हैं अपनी टीचिंग को बच्चों की नीड्स के अकॉर्डिंग। अब आप लेसन प्लानिंग करते हैं, आप यूनिट प्लानिंग करते हैं, तो लेसन प्लानिंग में या यूनिट प्लानिंग में आप चेंजेस कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है वो अच्छे तरीके से नहीं हो रहा है। तो बेसिकली ऑनगोइंग असेसमेंट होता है, एक तरह से फॉर्मेटिव असेसमेंट ही है। यहाँ पर आपका काम जजमेंट का नहीं होता है, आपका यहाँ पर काम, आपका मोटिव, आपका एम, आपका पर्पस यहाँ पर होता है कि आप टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में कितना सुधार ला सकते हैं। याद रखना है, assessment for learning is formative assessment. Next assessment की बात करते हैं, असेसमेंट ऑफ लर्निंग की, क्योंकि क्या कह रहा है कि यहाँ पर आपको लर्निंग का ही आकलन करना है। तो आप यहाँ पर जो टर्मिनल टेस्ट होते हैं, जो टर्म एंड टेस्ट होते हैं, जिनको आप समेटिव असेसमेंट भी बोलते हैं, वो इसका पार्ट होते हैं। It is the snapshot in time that lets the teacher, students and their parents know how well the student Has grasped the learning outcomes of a module of a or a program and which one contributes to the final mark given for the module or lesson. तो बेसिकली हमें एक आइडिया मिलता है यहाँ पर कि टीचर ने स्टूडेंट और उनके पेरेंट ने मतलब कितना जानते हैं वो स्टूडेंट को और किस तरह से बच्चों ने चीज़ों को ग्रहण किया है और जो लर्निंग आउटकम्स हमने रखे थे अपने, हमने जो लर्निंग आउटकम्स पहले से बनाकर रखे थे कि ठीक है अब ये ये बच्चे सीख पाएंगे। हम लर्निंग आउटकम्स कैसे बनाते हैं लेसन प्लानिंग में? They will be able to read the poem correctly, they will be able to learn more words, है ना, they will be able to enhance their vocabulary. इस तरह से हम लर्निंग आउटकम्स लिखते हैं। तो क्या ये लर्निंग आउटकम्स जो है अचीव हो पाए हैं कि नहीं हो पाए हैं, इस चीज़ का एक स्नैपशॉट हमें देता है समेटिव असेसमेंट। क्योंकि फाइनली जो है बच्चे को term and term and exam से होकर गुजरना पड़ता ही है, तो वहां पर उसके सीखने का आकलन किया जाता है कि वो कितना सीख पाया है। अब यहाँ पे ऑब्वियसली आप सुधार नहीं कर सकते। अगर टर्म एंड एग्जाम आपने दे दिया, बच्चे के जितने भी नंबर आ गए वो ठीक है, उसके थ्रू ही उसका जजमेंट हो जाता है। लेकिन यहाँ पर हम सुधार के लिए नहीं कर रहे हैं कोशिश, हम बेसिकली जानना चाह रहे हैं कि हमने कितना अचीव किया इन लर्निंग आउटकम्स को, जो हमारे एम्स थे क्या हम उनको पूरे कर पाए कि नहीं कर पाए। ठीक है, which one contributes to the final mark given for the module और लेसन। तो ये बेसिकली होता है समेटिव असेसमेंट। बेसिकली आप यहाँ पर इवेलुएट करते हो बच्चों को, ठीक है। तो समेटिव असेसमेंट जो है ये एक इवेलुएशन का पार्ट है, ओके, जहां पर आप जजमेंट करते हो, ओके। तो कहने का मतलब ये है कि assessment of learning is summative assessment, या फिर आप इसको इवैल्यूएशन भी बोल सकते हैं। तो ये था समेटिव असेसमेंट के बारे में। अब हम बात करते हैं असेसमेंट एज लर्निंग के बारे में, क्योंकि ये टर्म भी इंपॉर्टेंट है। अब ये इसको ऑथेंटिक असेसमेंट क्यों कहा गया है? क्योंकि ये सेल्फ असेसमेंट होता है बच्चे के द्वारा। बच्चा अपने बारे में क्या सोचता है कि क्या उसको जो चीज़ अचीव करनी थी वो कर पाया है कि नहीं कर पाया, उसको जिस तरह से पढ़ना चाहिए था क्या वो पढ़ पाया है कि नहीं पढ़ पाया। अब देखो, सेल्फ असेसमेंट एक छोटी टर्म नहीं है, इसमें बहुत सारी चीज़ें आती हैं। ये हम सेल्फ असेसमेंट सिर्फ ये नहीं है कि बच्चे ने सोचे थे 90 नंबर, आ गए बच्चे के 80 नंबर, तो बच्चा कहेगा नहीं मैं तो पढ़ा ही नहीं ज़्यादा। ये बहुत ही छोटी चीज़ है अगर हम इसकी बात करते हैं। सेल्फ असेसमेंट के एस्पेक्ट्स बहुत ज़्यादा बड़े हैं। बच्चा अपने बारे में बहुत चीज़ों पर असेसमेंट कर सकता है, डिसिप्लिन पर असेसमेंट कर सकता है, बिहेवियर पर असेसमेंट कर सकता है। उसको उसको अगर ये लगता है कि हाँ मेरे टारगेट्स कुछ थे, है ना, बच्चे को हमें ये एहसास दिलाना है कि आपके क्या टारगेट है और आप उन टारगेट्स को अचीव करने में कितना कामयाब हो पाए हैं, कितनी आपको सुधार की आवश्यकता है, क्या आपको लगता है कि आप और भी आगे बढ़ सकते हैं। तो ये जो स्टूडेंट का सेल्फ असेसमेंट होता है ये टीचर के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और क्योंकि आपको पता है छोटे बच्चे जो होते हैं बहुत ही मासूम होते हैं, वो कोशिश करते हैं झूठ बोलने की, लेकिन वो भी पकड़ा जाता है। तो वो अगर वो जेन्युइन सेल्फ असेसमेंट करते हैं अपना, तो वो बहुत ही बेनिफिशियल हो सकता है टीचर के लिए, क्योंकि टीचर को ये पता चलता है कि हाँ भी बच्चा जो है वो क्या सोच रहा है अपने बारे में। और ऑब्वियसली जब वो उसकी सोच पता चलती है तो टीचर को भी असेसमेंट करना और बच्चे के टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में जो है सुधार करने में हेल्प मिलती है।
तो it is a self assessment by students to gauge their own levels and gaps in learning and is crucial, crucial in helping students becoming life long learners, क्योंकि ये चीज़ उनको हेल्प करती है। बेसिकली यहाँ पर रिफ्लेक्टिव थिंकिंग बच्चे के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको रिफ्लेक्ट बैक करना पड़ता है कि आपने कितना बेहतर किया है, कितना आप कर सकते हैं, क्योंकि it is a part of assessment. यानी कि हम ये कह सकते हैं कि सेल्फ असेसमेंट जो है बच्चे का, वो आप वैसे टर्म एंड में भी कर सकते हैं, एंड में अगर बच्चों को लगता है कि हाँ ये, लेकिन जब ये during the teaching learning process होता है सेल्फ असेसमेंट, तो वो उसको हेल्प करता है आगे बढ़ने के लिए, इनहेंस करने के लिए उसकी लर्निंग। तो assessment as learning is self assessment, या फिर इसको ऑथेंटिक असेसमेंट भी हम बोलते हैं। तो ये भी असेसमेंट का पार्ट है। समेटिव असेसमेंट जो है, क्योंकि उसमें हम इवैल्यूएशन करते हैं, इवैल्यूएशन करते हैं, summative assessment is a part of evaluation, ये कह सकते हैं। एक बार इस पिक्चर को भी देख सकते हैं क्योंकि ये पिक्चर मुझे अच्छी लगी थी इसलिए मैंने आपके लिए ले ली। तो असेसमेंट फॉर लर्निंग जिसको हम फॉर्मेटिव असेसमेंट बोलते हैं, असेसमेंट एंड एज लर्निंग जिसको हम ऑथेंटिक असेसमेंट बोलते हैं, असेसमेंट ऑफ लर्निंग जिसको हम समेटिव असेसमेंट बोलते हैं। तो असेसमेंट ऑफ फॉर लर्निंग क्या कह रहा है कि enables teacher to use information about students knowledge, understanding and skills to inform their teaching. तो बेसिकली बच्चों की नॉलेज का, उनकी अंडरस्टैंडिंग का और स्किल की नॉलेज मिलती है टीचर को, ताकि वो अपनी टीचिंग को इंप्रूव कर पाए। टीचर्स प्रोवाइड फीडबैक, मैंने कहा था फीडबैक इज वेरी इंपॉर्टेंट, तो feedback to students about their learning and how to improve. उसके बाद असेसमेंट एज लर्निंग इन्वॉल्व करता है बच्चों को खुद को उनके लर्निंग प्रोसेस में, मतलब यहाँ पर टीचर से ज्यादा बच्चे का रोल होता है। तो where they monitor their own progress, ask questions and practice skills. तो अपने आप से क्वेश्चन पूछते हैं कि हाँ भाई हमने ये चीजें ठीक की कि नहीं की। उसके बाद students use self assessment and teacher feedback to reflect on their learning, consolidate their understanding and work towards learning goals. तो जो हमारे गोल्स होते हैं उनकी तरफ हम भागते हैं एक तरह से। Assessment of learning, assist teacher to use evidence of students learning to assess student achievement against learning goals and standards, क्योंकि यहाँ पर हमने जो एम्स तय किए थे, अपने गोल्स तय किए थे स्टार्टिंग में, उनके बारे में हमारा जजमेंट करने में हेल्प करते हैं। क्योंकि इससे भी ऐसा नहीं है कि यहाँ पर समेटिव असेसमेंट के बाद आप रुक जाते हैं कि अब कुछ भी सुधार नहीं हो सकता है। हो सकता है आप अगले साल के लिए, अगले साल वही बच्चे आपको मिले तो वो हेल्प कर सकता है। आप किसी दूसरे टीचर को एविडेंसेस प्रोवाइड कर सकते हैं in the form of report cards और जो भी आप, अ, इवेल्युएशन किट बनाते हैं, तो उसके थ्रू जो है आप दूसरे टीचर को आप एविडेंस दे सकते हो स्टूडेंट की लर्निंग का कि इसने इतना अचीव किया है, इतना इसका स्कोर रहा है, जो भी है। तो ये होता है assessment of learning, part of evaluation. ठीक है, तो ये हमने तीन तरह के असेसमेंट को कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट हम बात करेंगे डायग्नोस्टिक असेसमेंट की, इसकी भी जरूरी बात करनी है। डायग्नोस्टिक होता है नैदानिक मूल्यांकन, या फिर यहाँ पर आप आंकलन कह सकते हैं इसको, यहाँ पर मूल्यांकन लिखा है, आंकलन होता है। ठीक है, तो डायग्नोस्टिक असेसमेंट मीन्स नैदानिक आंकलन। तो it is a part of assessment for learning, ये असेसमेंट ऑफ फॉर लर्निंग का पार्ट ही कह सकते हैं आप इसको। देखो डायग्नोसिस जो होता है वो कई तरीके से होता है। कई बार during the teaching learning process हम डायग्नोसिस करते हैं, कई बार हम स्टार्टिंग में कर लेते हैं, हम फॉर्मेटिव असेसमेंट को स्टार्ट करने से पहले डायग्नोसिस करते हैं बच्चों का, उनके जो प्रीवियस नॉलेज है उसको चेक करते हैं, साथ ही साथ उनके पिछले रिपोर्ट कार्ड्स वगैरह देखते हैं, ये हर कोई करता है। अगर मेरे पास कोई नई क्लास मिली है मुझे, सपोज मैं लास्ट ईयर फिफ्थ ले रही थी, अब मुझे फर्स्ट क्लास लेनी है, तो मैं थोड़ा सा देखूंगी, पेरेंट्स से बात करूंगी कि कोई बच्चा कैसा है, कुछ मुझे पता चल जाएगा टाइम टू टाइम, ठीक है। तो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान अगर आपको लगता है कि कुछ बच्चे में कमी आ रही है या फिर आपको लगता है कि नहीं इस बच्चे को पर्टिकुलर कुछ प्रॉब्लम है, उसको लर्निंग में डिफिकल्टी आ रही है, तो इस चीज़ों के लिए आप डायग्नोसिस करते हैं बच्चों का, आप उनको चेक करते हैं। चेक करने के तरीके बहुत सारे हो सकते हैं, आप ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, आप इंटरव्यू ले रहे हैं, आप डे टू डे ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, आप टेस्ट लेकर देख रहे हैं कि वो कितना कर पा रहा है। तो इन सबसे के थ्रू हम जो है डायग्नोसिस करते हैं बच्चे का। This form of assessment help to identify where your students are in their learning and what course of action appropriate to the learning levels of the students are needed to be taken for continuing and improving their learning. क्योंकि यहाँ पर भी हमारा टारगेट होता है कि हमें बच्चे की लर्निंग को इम्प्रूव करना है। एक बहुत ही छोटा सा एग्जाम्पल देती हूँ। सपोज कि, अ, मैप रीडिंग आप करा रहे हैं बच्चे को, आपने मैप रीडिंग कराई, आपने ऑलमोस्ट थ्री डेज जो है बच्चों को मैप रीडिंग करना सिखाया। सपोज आपने इंडियन पॉलिटिकल मैप ही पढ़ना सिखाया, आपने देखा जब आपने उसका टेस्ट लिया या फिर आपने उसका असेसमेंट किया तो आपने पाया कि चालीस में से केवल बीस बच्चे ही उस, अ, मैप को थोड़ा बहुत ठीक कर पा रहे हैं, बाकी बीस बच्चे जो हैं बिल्कुल भी नहीं कर पा रहे हैं। तो आप यहाँ पर क्या करोगे, आप डायग्नोसिस करोगे यहाँ पर बच्चों का कि आखिर कमियाँ क्या रही हैं, कहाँ मेरी टीचिंग पार्ट पर कमी रही या फिर बच्चों के समझने में कमी रही, तो वो चीज़ें आपको यहाँ पर सॉर्ट आउट करनी पड़ेगी। अब डायग्नोस्टिक असेसमेंट को आप फॉर्मेटिव असेसमेंट जैसा नहीं मानेंगे। फॉर्मेटिव असेसमेंट में जो है ये हो सकता है कि देखो, अब यहाँ पर एक डिफरेंस बताती हूँ। फॉर्मेटिव असेसमेंट ये हो सकता है कि आपने बच्चों का चालीस नंबर का टेस्ट लिया और मतलब सपोज चालीस बच्चों का आपने टेस्ट लिया और आप टेस्ट में आपने ये पाया कि भाई ठीक है, इस टेस्ट में जो है, अ, ऑलमोस्ट सारे बच्चों के इतने से ऊपर नंबर थे, चार पांच बच्चों के जो है इतने नंबर थे, तो मेरे को इन चार पांचों पर भी फोकस करना है और मैं और चीज़ें चेंज करूंगा अपनी स्ट्रैटेजी में कि चार पांच को भी मैं इंक्लूड कर पाऊँ इसमें। या हो सकता है दस बच्चों के अच्छे नंबर नहीं आए तो आपने उस पर अपनी स्ट्रैटेजी इंप्रूव करने की कोशिश करी, तो वो आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट हो गया। ये चीज़ आपकी फॉर्मेटिव असेसमेंट होगी क्योंकि आप प्रॉपर डायग्नोसिस नहीं कर रहे हो बच्चों का। लेकिन जो मैप रीडिंग था, आपने पाया कि बीस बच्चे जो है मैप रीडिंग कर ही नहीं पा रहे हैं, तो आपने पर्टिकुलर बच्चे पर जो है बीस के बीस बच्चों पर इंडिविजुअल अटेंशन दी, साथ ही साथ उनका डायग्नोसिस किया कि क्या कमियां हैं। या फिर आपकी क्लास में एक ऐसा बच्चा है, एक हो सकता है, दो हो सकता है, फिर पांच बच्चे भी मान लीजिए, पांच बच्चे ऐसे मिले आपको कि वो जो है कितना भी आप पढ़ाएं, कुछ भी करें, क्या हो रहा है कि बच्चे कुछ कर ही नहीं पा रहे हैं। मतलब जो भी आप टेस्ट ले रहे हैं, आप बोलने बुलवाने की कोशिश कर रहे हैं उसको क्लास में, जो भी कर रहे हैं, लेकिन बच्चा कुछ कर ही नहीं पा रहा है। तो आपने इन पांचों बच्चे पर फोकस किया और बारी बारी से इनके बारे में ऑब्जर्वेशन किया, जो भी किया, ये आपका डायग्नोस्टिक असेसमेंट हो गया। जब आप पर्टिकुलर बच्चे पर ध्यान देते हैं कि बच्चे का हमें ये करना है, इस पर्टिकुलर बच्चे ने ये नहीं किया, उन इन चार पांच बच्चों का ये प्रॉब्लम हो रहा है, तो वो एक डायग्नोसिस हो जाता है, ठीक है।
अब जैसे ही डायग्नोसिस आप कर लेते हैं, डायग्नोस्टिक असेसमेंट आपने कर लिया कि ठीक है ये, ये कमियां रही हैं, ये हमें सुधार की आवश्यकता है, आप यहाँ पर एक्शन रिसर्च भी कर सकते हैं। एक्शन रिसर्च का मतलब होता है कि जब आप छोटी डे टू डे प्रॉब्लम्स आपको जो फेस करनी पड़ रही है उनको आप सोल्व करने के लिए रिसर्च करते हैं, एक छोटी सी हाइपोथेसिस बनाते हैं, बहुत सारे सॉल्यूशंस के साथ सोचते हैं, फिर सॉल्यूशंस में से एक सॉल्यूशन को आप बेस्ट मानते हैं, उसको आप अप्लाई करते हैं। एक्शन रिसर्च करेंगे आप, कर सकते हैं, मतलब ये एक ऑप्शन है। उसके बाद डायग्नोस्टिक असेसमेंट के बाद आपका काम होता है रेमेडियल टीचिंग का। रेमेडियल यानी कि सुधारात्मक टीचिंग हम इसको कह सकते हैं। इसमें आप बेसिकली कहते हैं कि आपको जो कमियां नजर आई कि ठीक है बच्चे मैप रीडिंग नहीं कर पा रहे हैं, अब आपने रेमेडियल टीचिंग में क्या किया, आपने खुद एक एटलस खरीदी, आपने लाइब्रेरी से कुछ एटलस इश्यू कराई और बच्चों को ग्रुप में बांटनी शुरू की जिन बच्चों को नहीं आ रहा था, और एटलस के साथ आपने काम कराया। हो सकता है आप क्लास में एक बहुत बड़ा मैप ले आए जिसके थ्रू आपने हर बच्चे को स्टेज पर बुलाया, उसको लोकेट करने को कहा चीज़ों को, उसको खुद कहा कि आप खुद समझाओ कि आपको मैप में क्या दिखाई दे रहा है। मतलब there are various of methods and मतलब various of teaching methods you can use in that. तो रेमेडियल टीचिंग का करते हैं आपका रेमेडियल टीचिंग का जो फोकस होता है वो केवल उन बच्चों पर होता है जिनमें कुछ कमियां हैं या फिर जो बच्चे नहीं कर पा रहे हैं बेहतर। तो रेमेडियल टीचिंग आप बेसिकली उन स्लो लर्नर्स के लिए, लो अचीवर्स वाले बच्चों के लिए करते हैं। ये डायग्नोसिस के बाद आप करेंगे रेमेडियल टीचिंग। अब देखो इसको हम इस आ, के थ्रू ज्यादा अच्छे से समझेंगे। डायग्नोस्टिक असेसमेंट है, असिस्ट करता है टीचर टू गेन, क्या गेन करने के लिए, क्या लेने के लिए, अंडरस्टैंडिंग ऑफ करंट सिचुएशन। पहले आपको पता चलता है कि हाँ भाई ये करंट सिचुएशन है हमारे सामने। Know about how to improve. अब करंट सिचुएशन क्या थी कि बच्चे मैप रीडिंग नहीं कर पा रहे हैं। Knowledge about how to improve, आपको इंप्रूव कैसे करना है इस बात का ज्ञान होना चाहिए। रिक्वायर्ड रिसोर्सेज, रिसोर्सेज क्या है, जैसे मैंने कहा ना एटलस चाहिए आपको या जो भी चाहिए। फिर आप करते हैं एक्शन और फिर आप करते हैं इंप्रूव्ड लर्निंग आउटकम्स, है ना। हो सकता है कि 20 में से कम से कम 5 में ही सुधार आ गया, 15 आप भी रह गए, फिर से डायग्नोसिस करो, फिर करो सुधार। मतलब होता तो यही है कि आपको यही बोला जाएगा कि भाई इन 15 को भी क्यों नहीं आ रहा है, तो आप इनमें फिर से सुधार करो। लेकिन ऐसा नहीं कि आपके रिजल्ट पॉजिटिव नहीं आते हैं। डायग्नोस्टिक टेस्टिंग से 20 में से मैंने कहा ना 5 बच्चे भी अगर सुधार कर पाए, दैट मीन्स कि you have improved a lot. आपने कम से कम कोशिश की, उनको डायग्नोस किया और उसके बाद आपने ये किया। तो ये है पूरा डायग्नोस्टिक असेसमेंट का एक चार्ट कह सकते हैं आप इसको। अब एक और टर्म है इवैल्यूएशन। इवैल्यूएशन क्या होता है, मैंने आपको पहले बता दिया था कि ये वैल्यू जजमेंट होता है made on the phenomena taking into consideration the quantitative or the qualitative information collected on it over a particular period of time. जैसे कि एक साल का टाइम बेसिकली हम मानकर चलते हैं जो एकेडमिक ईयर होता है, तो उस पर्टिकुलर टाइम में जो है आप क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं। क्वांटिटेटिव में कितना कितना बच्चे का स्कोर रहा, मेजरमेंट भी आप यूज करते हैं। Summative assessment is a part of evaluation, क्योंकि ये टर्म एंड में होता है और यहाँ पर भी जजमेंट होता है, तो ये इवैल्यूएशन का पार्ट होता है। लेकिन सिर्फ समेटिव असेसमेंट ही होगा, उसके अलावा कुछ भी नहीं होगा इवैल्यूएशन में। ये धोखा आपको नहीं रखना है, क्योंकि इवैल्यूएशन मैंने कहा ना क्वालिटेटिव भी होता है और क्वांटिटेटिव भी होता है। यहाँ पर इवैल्यूएशन होगा तो हर चीज का इवैल्यूएशन होता है। साल भर बच्चे ने जो जो किया है, केवल पेपर में नहीं, क्योंकि समेटिव असेसमेंट तो बेसिकली टर्म एंड एग्जाम होते हैं, जो पेन पेपर टेस्ट होते हैं आपके, लेकिन इवैल्यूएशन यहाँ पर हर चीज का होता है। उसकी रीडिंग हैबिट का होता है, डिसिप्लिन का होता है, बिहेवियर का होता है, हाइजीन एंड क्लीननेस का होता है। तो इवैल्यूएशन आपका बहुत सारी चीज़ों का हो सकता है। तो evaluation is a broader term, मूल्यांकन। बेसिकली आपको ये जानना जरूरी है कि इवैल्यूएशन में आप जजमेंट करते हैं। ये चीज़ अगर आपको पता है तो आप कोई भी क्वेश्चन आएगा एग्जाम में उसको सोल्व कर सकते हैं। तो याद रखिए यहाँ पर हम जजमेंट करते हैं, कुछ चीज़ें असाइन कर देते हैं बच्चों को कि ठीक है ये एक रैंकिंग देना या फिर जजमेंट करना, ये सब आपका इवैल्यूएशन के अंदर आता है। और इवैल्यूएशन अगेन आपका मात्रात्मक, मात्रात्मक भी हो सकता है और साथ ही साथ आपका गुणात्मक भी हो सकता है। गुण भी गिनवा सकते हैं आप और मात्रा में किसी बच्चों को कितना मिल रहा है, ग्रेड्स हो गए, नंबर्स हो गए, वो भी इस, इसमें जो है मैटर करते हैं। तो ये होता है आपका इवैल्यूएशन। अब देखिए ये जो समेटिव असेसमेंट, फॉर्मेटिव असेसमेंट, ये सारे टर्म्स जो हैं इंट्रोड्यूस्ड कब हुई थी? जब आया सीसीई। सीसीई क्या है? Continuous and comprehensive evaluation. हालांकि अब इसको जो है, एम, मतलब एजुकेशन में सीसी अब जो है थोड़ा सा इसको हटा दिया गया है, पीरियोडिक टेस्ट वगैरह इन सब चीज़ों की बात अब आ गई है, फिर से अगेन यही चीज़ें हो गई हैं। लेकिन सीसी जब आया था तो काफ़ी धमाकेदार हुआ था। बेसिकली जो इसकी डेफिनेशन है, I mean continuous and comprehensive evaluation, इसकी फुल फॉर्म पर ही अगर आप जाएंगे तो आपको काफ़ी चीज़ें समझ में आ जाएगी। इतना तो हम सभी को पता है कि सीसी मीन्स आप चाहते हैं कि बच्चे की जो है कॉन्टिन्यूस डेवलपमेंट हो, यानी कि लगातार आपको चाहिए, तो लगातार आप उसको असेसमेंट करेंगे। उसके बाद कॉम्प्रिहेंसिव भी होनी चाहिए, वो व्यापक होनी चाहिए, छोटी उसमें नहीं कि सौ में से कितने नंबर आ गए ये आपने इवैल्यूएट करके रख दिया। तो कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब है कि हर एक एस्पेक्ट पर आपको काम करना है, वो भले ही उसका कॉग्निटिव एस्पेक्ट हो, अफेक्टिव हो, साइकोमोटर हो, सोशल हो, इकोनॉमिकल हो, सर हर एस्पेक्ट पर आपको काम करना है। तो कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन होनी चाहिए। पहले हमारी रिपोर्ट कार्ड क्या होती थी सौ में से, मतलब मुझे याद भी याद है मेरी नाइन्थ क्लास की रिपोर्ट कार्ड इस तरह से थी, यहाँ पर सौ नंबर लिखे हुए थे, यहाँ पर सब्जेक्ट लिखे हुए थे, यहाँ मुझे कितना मिला है, गुड एंड वेरी गुड करके साइन थे टीचर के, ये एक छोटी सी रिपोर्ट कार्ड होती थी। तो इस रिपोर्ट कार्ड के थ्रू जो है आप कह सकते हैं कि ये सतत और व्यापक मूल्यांकन है? जी नहीं, ये सतत और व्यापक मूल्यांकन नहीं था। अब जो है गवर्नमेंट चाहती है कि आप जो है बच्चे का सतत करें, मतलब कॉन्टिन्यूस रखें उसको और कॉम्प्रिहेंसिव भी रखें, यानी कि व्यापक रखें, एक छोटे से रिपोर्ट कार्ड के रूप में नहीं। जो फीडबैक आप दे रहे हैं ना बच्चे को, वो भले ही at the end of the term and exam के दे रहे हैं, वो फीडबैक बहुत ही बड़ा होना चाहिए आपका, वो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो एक नंबर में समा जाए। तो basically CC is a process of ensuring learning performance of students through both formative, formative and summative evaluation in different areas such as cognitive, affective and psychomotor to promote all round development of students. तो सीसी का मतलब ही है all round development of students. और ये जो फॉर्मेटिव असेसमेंट और ये समेटिव असेसमेंट ये सब आया था सीसी के बाद। तो मतलब सीसी के अंडर इन दोनों चीजों की बात की गई थी जो मैं आपको ऑलरेडी पहले समझा चुकी हूँ। लेकिन सीसी जो है, बस एक चीज आपको याद रखनी है कि ये चीज all round development of student पर काम करती है और इसी चीज को आपको याद रखकर इसके क्वेश्चंस को सोल्व करना है। वैसे अब सीसी के ऊपर क्वेश्चन जो है नहीं आने वाले हैं क्योंकि ये पैटर्न जो है एक तरह से बंद हो चुका है।
मतलब ऑब्वियसली सीबीएसई के अंडर ही था ये पैटर्न एक तरह से, और, और स्टेट गवर्नमेंट्स ने भी इसको मतलब माना था सी, सीसी को, लेकिन अब फिर से हम उसी पुराने ढर्रे पर आ चुके हैं, मतलब सीसी को ऑलमोस्ट एंड ही कर दिया गया है। 2009 में ये शुरुआत हुई थी इसकी सीसी की, जब राइट टू एजुकेशन एक्ट भी आया था, तो ये एक असेसमेंट का नया तरीका सुझाया गया था। लेकिन अब हम देखें तो फिर से हम उस नए पुराने पैटर्न पर आ चुके हैं। हो सकता है कुछ स्कूल्स इसको फॉलो कर रहे हों, लेकिन मोस्टली ये चीज़ अब वो हो चुकी है, मतलब इसमें फॉर्मेटिव समेटिव असेसमेंट को अलग अलग टर्म्स यूज़ की गई थी, लेकिन अब जो है आपके पीरियोडिक टेस्ट और ये सब अभी वापस आ चुके हैं। तो सीसी खैर जो भी है, इसका एक ऑब्वियसली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहा है सीसी का, क्योंकि कहीं ना कहीं इसने फोकस किया all round development of students पर। तो बस आपको इतनी चीज़ें याद रखनी है, लेकिन अभी जो है इसको ऑलमोस्ट अबॉलिश कर दिया गया है। और एक चीज़ और मुझे आपको इसके बारे में बतानी थी कि जो अबॉलिशमेंट हुआ है ये बेसिकली फोकस हुआ है सिक्स टू नाइन्थ के लिए, ठीक है। अब टेंथ इलेवन ट्वेल्थ का तो खैर अलग ही चलता है, टेंथ ट्वेल्थ का तो बिल्कुल अलग चलता है बोर्ड एग्जामिनेशन जो है, लेकिन सिक्स टू नाइन्थ के लिए जो है वह वही से हम पीरियोडिक टेस्ट वगैरह पर और पेन पेपर टेस्ट पर ज़्यादा फोकस करने लगे हैं। लेकिन जहाँ तक बात है वन टू फिफ्थ की, तो वन टू फाइव पर जो है अभी तक वही चीज़ें चल रही हैं, खैर कॉम्प्रीहेंसिव और कॉन्टीन्यूस ही चल रहा है। लेकिन पीरियोडिक टेस्ट दिल्ली के सरकारी स्कूल्स में तो इंट्रोड्यूस हो चुके हैं, और केवी में भी अगर हम देखें तो यूनिट टेस्ट और इन सब चीज़ों की वापसी हो चुकी है ऑलरेडी। तो मतलब कह सकते हैं कि सीसी जो है अभी ऑलमोस्ट हर जगह से थोड़ा-थोड़ा ये हट चुका है, मतलब पूरा फॉर्मेटिव समेटिव असेसमेंट को लेकर एक वो चीज़ें नहीं हो रही हैं इसको लेकर। तो ये चीज़ थी सीसी के बारे में। खैर आपको जानना जितना ज़रूरी था उतना मैं आपको समझा चुकी हूँ। तो guys this was the video, I mean यही था असेसमेंट और इवैल्यूएशन में फिलहाल के लिए। इसके अलावा जो स्टैंडर्डाइज टेस्ट होते हैं उनकी वीडियोस आपको अलग से मिल जाएंगी। जब आप स्टैंडर्डाइज टेस्ट की वीडियो देखेंगे तो वहाँ पर कुछ और टर्म्स एंड टर्मिनोलॉजीज जो है आपको समझ में आएगी।